नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, इसे खाने से अस्थमा की बीमारी ख़त्म हो जाती है, जीवन में कभी भी नहीं होंगे श्वास से संबंधित रोग। श्वास से संबंधित रोग जानिए इस बारे में और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। जी हाँ, यही है आज का टॉपिक आप सभी के लिए। आपको अस्थमा की बीमारी और श्वास के रोगों को ख़त्म करने वाले हल्दी के योग के बारे में बताएंगे आज हम। हल्दी के पौधे ज़मीन के ऊपर हरे हरे दिखाई देते हैं। इसके पौधे दो या तीन फुट ऊंचे होते हैं और पत्ते केले के पत्ते के समान होते हैं। हल्दी की गांठों को ज़मीन से खोद कर निकाला जाता है और फिर हल्दी को साफ करके मटके में रखकर ऊपर से उसका मुंह बंद करके और आग की धीमी आंच पर पकाया जाता है, जिससे इसकी कच्ची गंध दूर की जाती है और फिर इसे सुखाकर बेचा जाता है। हल्दी एक फ़ायदेमंद औषधि है। हल्दी किसी भी उम्र के व्यक्ति को दी जा सकती है, चाहे वह बच्चा हो, जवान हो, बूढ़ा हो, चाहे वह गर्भवती महिला ही क्यों न हो। यह शरीर से खून की गंदगी को दूर करती है और रंग को साफ करती है। हल्दी वात, पित्त और कफ एवं अन्य रोगों को खत्म करती है। अगर खांसी हो तो हल्दी को गर्म दूध में डालकर पीना चाहिए। यह शरीर की रोग प्रतिरोधक शक्ति को भी बढ़ाती है। हल्दी से कपड़ों को रंगा भी जाता है। हल्दी और चूने को आपस में मिलाकर कुमकुम बनाया जाता है। इससे मधुमेह का रोग भी ठीक हो जाता है। यहाँ तक कि पुराने ज़माने में गुरु, आचार्य और वैद्य तो इसे मेहनी के नाम से विभूषित करते थे। आइए जानते हैं हल्दी एक अद्भुत योग के बारे में जो अस्थमा और श्वास के रोगों में चमत्कारी फायदा करती है। आवश्यक सामग्री नोट कर लीजिए। हल्दी की दो गांठें, आड़ूसा यानी कि वसा के एक किलो सूखे पत्ते, दस ग्राम काली मिर्च, पचास ग्राम सेंधा नमक, पाँच ग्राम बबूल के गोंद। अब इसको बनाने की विधि जान लीजिए। हल्दी को पीसकर तवे पर भूनकर शहद के साथ चाटने से श्वास रोग खत्म हो जाता है। हल्दी, किशमिश, काली मिर्च, पीपल, रासना, कचूर सभी को 10-10 ग्राम की मात्रा में लेकर बारीक पीस लें और फिर इन्हें थोड़े से गुड़ में मिलाकर छोटे बेर के बराबर की गोलियां बनाकर प्रतिदिन दो गोली सुबह और शाम को खाने से दमा और श्वास की बीमारी खत्म हो जाती है। हल्दी की दो गांठें, आड़ूसा के एक किलो सूखे पत्ते, 10 ग्राम काली मिर्च और 50 ग्राम सेंधा नमक, इसके साथ 5 ग्राम बबूल के गोंद को मिलाकर और कूटकर पीसकर मटर जैसी छोटी छोटी गोलियां बनाकर रख लें। प्रतिदिन पाँच से छः गोलियां चूसते रहने से दमा से होने वाला कष्ट दूर हो जाता है। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।